Hello and welcome to TV KA PATAKA. Well दोस्तों, क्या tunisha sharma के केस की वजह से shafaq naaz ने तोड़ दिया है भाई Sheezan और बहन falaq naaz के साथ अपना रिश्ता? जी हाँ दोस्तों, shafaq naaz और falaq naaz के बीच में लगातार काफ़ी ज़्यादा झगड़ों की बातें अक्सर सामने आई हैं। काफ़ी लंबे समय पहले आपको ये बात बता दें कि shafaq naaz और falaq naaz जो दोनों ही ऑलमोस्ट ट्विन सिस्टर्स जैसी दिखती हैं, इंडस्ट्री की बहुत बड़ी हीरोइंस हैं। काफ़ी बड़े-बड़े सीरियल्स में इनका बहुत ही बड़ा लीड रोल रहा है। ऐसे में इन दोनों ही बहनों ने किसी वजह से पर्सनल इश्यूज में आकर बहुत ज़्यादा लड़ाई की और दोनों ने ही आपस में एक दूसरे से रिश्ता तोड़ दिया था। लेकिन हाल ही में हुए इंसिडेंट के बाद ये दोनों ही बहनें एक साथ आई हैं जब परिवार को ज़रूरत थी। लेकिन तब भी ये कहा जा रहा है कि tunisha sharma के केस से खुद को पूरे तरीके से परिवार से दूर रखा है shafaq naaz ने। वेल, आपको बता दें कि shafaq naaz ने काफ़ी लंबे समय पहले अपने रिश्तेदारों से और अपने घर वालों से अलग होने का फैसला कर लिया था। वेल, जिसके पीछे falaq naaz ने एक बड़ा स्टेटमेंट देते हुए ये वजह बताई थी कि किसी बाहर वाले की बातों से इन्फ्लुएंस होकर घर में उनकी माँ से लड़ाई कर ली थी shafaq naaz ने और हमेशा हमेशा के लिए उन्हें छोड़कर चली गई। अक्सर घर में किसी फंक्शन में शफक को बुलाया जाता है तब भी बहुत ही कभी-कभी बार शफक घर में आती हैं। और जब से हुआ है tunisha sharma का केस तो काफ़ी ज़्यादा दूरी और बढ़ा ली है shafaq naaz ने घर वालों से। Sheezan के साथ लगातार falaq naaz ही सपोर्ट में दिखाई दे रही हैं। आपको बता दें कि falaq naaz और उनकी माता दोनों ही पहुंचे थे अंतिम संस्कार के दिन, जिस दिन मुंबई में किया जाना था tunisha sharma का लास्ट राइट्स। ऐसे में वहां पहुंचकर falaq naaz बहुत ज़्यादा रोती हुई दिखाई दी थी। साथ ही साथ falaq naaz की मां भी काफ़ी ज़्यादा खुद को संभाल नहीं पा रही थी और लगातार आंसू बहा रही थी। एक तरफ जहां falaq naaz अपने भाई को लगातार डिफेंड कर रही हैं, उन्हें बचाने की कोशिश कर रही हैं, तो वहीं shafaq naaz का किसी भी तरीके से कोई स्टेटमेंट सामने नहीं आ रहा। क्या कहेंगे आप इस पर? हमें अपने व्यूज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें।